सो, इस वीडियो में देखेंगे इमेजेस के साथ आप यहाँ पे क्या क्या कर सकते हो विद Bootstrap. तो एक नया एग्जांपल यहाँ पे क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे मैं टेम्पलेट का एक कॉपी क्रिएट कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पे कॉपी क्रिएट किया टेम्पलेट का, इसको मैं नाम दे देता हूँ images dot H T M L and then ये हमारा बेसिक टेम्पलेट है। Let's remove the paragraph and H one में हम लिखेंगे यहाँ पे इमेजेस। ओके, नाउ इस फाइल को रन कर लेते हैं, open with the live server. तो ये यहाँ पे ओपन हो चुका है। नाउ एक इमेज ऐड कर लेते हैं। इमेज ऐड करने के लिए मैं लॉरेम पिक्सम का यूज़ करूँगा। मैंने यहाँ पे लिखा लॉरेम पिक्सम। ओके, तो यहाँ पे मुझे कुछ डमी इमेजेस मिल जाती हैं लाइक दिस। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड then ये जो मैंने यूआरएल कॉपी किया, अगर मैं उस पर विजिट करता हूँ तो मुझे एक नया इमेज मिल जाएगा लाइक दिस। फिर से करते हैं लाइक दिस। ओके, तो अगर मैं जो 2000 है इसको मैं चेंज करके लिखता हूँ 500 एंड, uh, 200 को मैंने चेंज करके किया 500 एंड इसको मैंने लिखा 1600। ओके, तो मुझे एक रैंडम इमेज मिलेगा कुछ इस तरह से। तो जो 500 मैंने लिखा था वो उसकी विड्थ को शो करता है। So let's make it 1600 and 500, 1600 and 800। Okay, तो ये कुछ इस तरह से मुझे यहाँ पे इमेज मिला। चलो उसी को हम यूज़ करेंगे यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे लिखा 1600 एंड स्लैश करके 800। ओके, जस्ट ये यूटिलिटी है, लर्निंग पर्पज से हम इस यू आर एल्स का यूज़ करेंगे। तो कुछ तरह से हमें रैंडम इमेज मिलेगी। हमारे पास इमेज आ चुका है, वापस चलते हैं डॉक्यूमेंट पे एंड then यहाँ पे एक इमेज ऐड करते हैं। तो मैंने यहाँ पे डिव ऐड किया और डिव के अंदर मैं इमेज क्रिएट करने के लिए आई एम जी टैग का यूज़ करता हूँ। I M G S R C में मैंने यहाँ पे यू आर एल को पेस्ट किया like this and save it. तो यहाँ पे इमेज क्रिएट हो गया, आप देखोगे, लेकिन बहुत बड़ा इमेज है और छोटी स्क्रीन में ये प्रॉपर नहीं दिख रहा। जो इमेज है वो, आ, राइट हैंड साइड पे चला गया और यहाँ पे एक स्क्रॉल बार आ गया है ना। तो हम यहाँ पे रिस्पॉन्सिव इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं यूजिंग Bootstrap. बहुत आसान है, सिर्फ आपको एक क्लास यहाँ पे अप्लाई करना है आई एम जी फ्लड, ठीक है, इमेज फ्लड। तो इस पर क्लास अप्लाई करेंगे, class and paste it like this. तो अभी आप देखोगे रिस्पॉन्सिव इमेज, जब मैं स्क्रीन को छोटा करता हूँ या फिर स्क्रीन को बड़ा करता हूँ तो जो विड्थ है वो 100% रहेगी हमेशा और हाइट ऑटोमेटिक यहाँ पे सेट होगा लाइक दिस। तो अगर आप इसको बूट, आ, css से करना चाहोगे तो आपको इसमें 100% विड्थ सेट करना पड़ेगा और कुछ नहीं, बट वो हमको नहीं करना पड़ेगा, हमारे, हमारे पास ये वाला क्लास है तो। ओके, नाउ कुछ और भी क्लासेस हैं जिसको देखते हैं। यहाँ पे देखो इमेज थंबनेल, ये बेसिकली इमेज थंबनेल क्या करता है, एक रेडियस ऐड कर देता है और उसके जो, अ, कॉर्नर्स हैं वो राउंड कर देता है। इमेज थंबनेल, तो इसको ट्राई करते हैं। वापस चलते हैं डॉक्यूमेंट पे, एक और डिव यहाँ पे क्रिएट करते हैं। हमने यहाँ पे लिखा डिव एंड एक आई एम जी ऐड किया। यहाँ पे हमको इमेज का यू आर एल चाहिए, let's copy this U R L and make it, uh, square shape. So square shape का एक हमने इमेज क्रिएट किया 500/500। सेव करते हैं तो ये कुछ इस तरह से हमको इमेज दिखेगा। ओके, ये रहा। तो हमें इसको एज अ थंबनेल दिखाना है। अगर हम इस पर थंबनेल क्लास अप्लाई करते हैं देखते हैं क्या होता है। Class I M G and then thumbnail. तो यहाँ पे क्या हुआ, एक बॉर्डर ऐड हो गया और एक राउंड शेप यहाँ पे ऐड हो गया। ओके, इसके बीच में एक एच आर ऐड कर देते हैं लाइक दिस।
ओके तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पे काम करेगा। ओके प्लस ये रिस्पॉन्सिव भी है। ओके तो इसको हम कहेंगे थंबनेल ओके और भी इमेजेस क्लासेस हैं, जैसे यहाँ पे अलाइनमेंट के लिए आप अगर इमेज को अलाइन करना चाहते हो फ्लोट स्टार्ट ऐड करोगे तो स्टार्ट में जाएगा फ्लोट एंड करोगे तो वो एंड में चला जाएगा राउंडेड करोगे तो वो इमेज राउंड हो जाएगा, ठीक है? इसके बाद M X auto D block करेंगे डी ब्लॉक मतलब कि डिस्प्ले ब्लॉक और एम एक्स ऑटो मतलब कि मार्जिन ऑटो मार्जिन ऑटो मतलब एक्स एक्सेस में मार्जिन ऑटो किया एम एक्स ऑटो तो ऑटो का मतलब है कि वो सेंटर पे आ जाएगा ओके आ, इस तरह से आप और भी क्लासेस उनको यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। बस इतना ही है इमेजेस में कुछ खास नहीं है। इसके बाद आगे चलते हैं तो एग्जांपल और क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे इमेज ये रहा इसको देखेंगे एंड इनको देखते हैं एक बार। ओके तो यहाँ पे मैं टॉप पे एक और यहाँ पे इमेज ऐड कर लेता हूँ। लेट्स कॉपी इट पेस्ट किया। एंड then इस पर हम ऐड कर देते हैं क्लास जिसमें हमने कहा पैडिंग पी फोर ऐड किया तो पैडिंग ऐड हो जाएगा। एंड then इस पर हम बी जी ऐड कर देते हैं बी जी सक्सेस तो बैकग्राउंड सक्सेस हो गया एट द टॉप और ये एक इमेज आ गया ओके तो इमेज सेम है क्योंकि यहाँ पे सेम यूआरएल आप यूज़ करोगे तो सेम इमेज आपको दिखेगा। तो मैं इसको कर देता हूँ थोड़ा छोटा इमेज 200 बाई 200 का 200 200 का तो ये एक छोटा सा इमेज आ गया मेरे पास। ना इस पर हम कुछ क्लास अप्लाई करेंगे। पहली चीज़ इमेज फ्लड इसकी ज़रूरत नहीं क्योंकि इमेज बहुत छोटा है, ठीक है? तो एक इमेज ऐड करते एक क्लास ऐड करते हैं राउंडेड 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 आप किसी भी एलिमेंट में ऐड कर सकते हो। ठीक है इमेज में बस नहीं। सो राउंडेड किया तो आप देखोगे इमेज जो है वो राउंडेड हो गया यहाँ पे, ठीक है। नाउ सेकेंड एक क्लास यूज़ करते हैं, इसमें हमने लिखा डी ब्लॉक डी ब्लॉक मतलब जो इमेज है डिस्प्ले ब्लॉक किया, अब उसको सेंटर में लाना चाहते हैं सो एम एक्स ऑटो तो वो सेंटर पे आ जाएगा like this M X auto हो गया। नाउ अगर मैं इसको रिमूव करूँ और मैंने यहाँ पे लिखा फ्लोट राइट तो राइट में आ गया। फ्लोट लेफ़्ट करते हैं तो वो इमेज लेफ़्ट में जाना चाहिए। Float left float left okay देख लेते हैं। Float okay not flat start और एंड है यहाँ पे। एक्चुअली uh, राइट भी नहीं था। राइट नहीं था इसलिए वो बाय डिफ़ॉल्ट ऐसा काम कर रहा था। Start and then float end तो वो एंड पे फ्लोट होगा। और जब ये फ्लोट होता है तो अपने पेरेंट के अंदर नहीं होता है वो डायरेक्टली फ्लोट हो रहा है इसलिए जो ग्रीन कलर है वो यहाँ पे ग्रीन कलर की जो हाइट है वो नहीं दिख रही है क्योंकि उसके अंदर नहीं है। तो float related CSS properties को एक बार आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है? सो ये इस तरह से यहाँ पे काम करेगा। और यहाँ पे राउंडेड था वो भी हमने देखा। और अगर सेंटर में करना है तो कुछ नहीं कि यूटिलिटी क्लास है टेक्स्ट सेंटर तो टेक्स्ट सेंटर करते हो तो उसके अंदर जो एलिमेंट्स हैं, जैसे इमेज एलिमेंट वो सेंटर में जाएगा, कोई टेक्स्ट एलिमेंट है वो भी सेंटर में जाएगा। तो यहाँ पे यूटिलिटी क्लास टेक्स्ट सेंटर को यूज़ करके हमने इमेज को सेंटर किया और वही सेम काम हम राउंड राउंडेड और M X auto D block से भी कर सकते हैं।
ओके, तो ये तो था Table इमेजेस के बारे में। Let's learn more about the tables. तो अब हम देखते हैं टेबल्स क्या होती हैं। टेबल्स ये रहा, Table कैसे क्रिएट करते हो बहुत आसानी से, बहुत अच्छा Table आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो यूजिंग Bootstrap. तो Table बनाने के लिए बहुत सिंपल है। आ, एक और एग्जांपल क्रिएट करते हैं जो template dot H T M L है। कॉपी पेस्ट किया template dot H T M L, नाम दिया इसको table dot H T M L. Table dot H T M L को ओपन करेंगे लाइव सर्वर में, ये आ गया। ओके, एच वन को चेंज करेंगे, हमने लिखा यहाँ पे टेबल्स एंड then जो बॉडी है इस पर एक और क्लास अप्लाई कर लेते हैं which is container, जैसा कि हम हमेशा से करते आए हैं। नाउ यहाँ पे हमें Table क्रिएट करना है। Table क्रिएट करने के लिए बहुत आसान है, सिंपल हमको लिखना है Table. यहाँ पे Table टैग का यूज़ करना है। Table टैग, इसके अंदर हेड बनाने के लिए हम Table हेड का यूज़ करते हैं। टी जो रो है, एक रो रहेगा हेड में, तो रो बनाने के लिए टी आर का यूज़ करेंगे और हेडिंग के लिए टी एच का यूज़ करेंगे लाइक this. तो हमने यहाँ पे लिखा serial number, name and roll number like this, roll number. Okay, ये हमने एक बेसिक सा Table बनाया। इसके अंदर T head create, T body create करेंगे। बॉडी के लिए टी बॉडी के अंदर आएगा टी आर और टी आर के अंदर आएगा टी डी लाइक this. तो सीरियल नंबर वन, एक नाम ऐड करते हैं Virendra and roll number one zero zero. Okay, let's copy it. तो हमने इसको कॉपी किया, मल्टीपल रोज यहाँ पे क्रिएट किए सेम डेटा के साथ। तो ये एक बेसिक Table है। अब मुझे सिंपली यहाँ पे क्या करना है, क्लास अप्लाई करना है। Table जो एलिमेंट है उस पर आप एक क्लास अप्लाई करोगे, Bootstrap का एक क्लास है Table क्लास। जैसे आप Table क्लास इसमें अप्लाई करते हो तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये हंड्रेड परसेंट विड्थ हो गया, लेकिन Table में बहुत कुछ है वो आपको दिख नहीं रहा क्योंकि इसका टेक्स्ट जो कलर है वो बाय डिफॉल्ट ब्लैक है। ठीक है, तो अगर मैं इस डार्क डॉट सी एस को रिमूव कर दूँ तो आप देखोगे ये एक आ, Table है जो कि इस तरह से हमारा जो Table है वो क्रिएट होता है। डार्क डॉट सी एस एस की वजह से हमको जो कलर है वो नहीं दिख रहा है, है ना। तो क्या कर सकते हैं यहाँ पे, तो क्या करेंगे, Table का जो क्लास इसमें और क्लास अप्लाई कर लेते हैं, टेक्स्ट लाइट। तो क्या होगा, लाइट टेक्स्ट यहाँ पे जो लाइट हो गया। ओके, अभी इसको रिमूव करते हैं ताकि हम देख सकें कि डिफॉल्ट Table यहाँ पे ये कैसे यहाँ पे क्रिएट करता है इसको। तो Table क्लास अप्लाई करने से एक बेसिक सा Table बन जाएगा जिसके अंदर ब्लैक टेक्स्ट रहेगा, बैकग्राउंड वाइट रहेगा। तो ये हो गया हमारा Table. नेक्स्ट यहाँ पे एक क्लास और अप्लाई करेंगे, table border, table bordered. Table bordered में आप देखोगे बॉर्डर यहाँ पे क्रिएट हो गया है Table के अंदर। ओके, Table बॉर्डर। एक और क्लास अप्लाई करते हैं, Table हॉवर। Table हॉवर में क्या होगा, जब आप माउस ओवर करोगे तो यहाँ पे इसका जो कलर है वो चेंज होता है। ठीक है ना, एक और क्लास है हमारे पास table, table hover, table border, table strip, table stripped like this. तो इसमें क्या होता है, अल्टरनेट यहाँ पे जो कलर्स हैं वो आते हैं, देख रहे होंगे। तो सिंपली मैंने क्या किया, तीन चार क्लासेस अप्लाई किया और आपका एक बहुत सुंदर सा Table यहाँ पे क्रिएट हो गया जो कि हंड्रेड परसेंट विड्थ यहाँ पे ले रहा है। ओके, तो ये था जी बेसिक Table. अब हमें अगर Table में कलर चेंज करना है तो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। हमने लिखा Table Table dark, तो इससे क्या होगा कि डार्क Table बन जाएगा, लाइक दिस। Table dark हो गया। ना इसको रिमूव करते हैं एंड चलते हैं डॉक्यूमेंटेशन पढ़ते हैं, क्योंकि सारी चीज़ें इंप्लीमेंट नहीं कर सकते हम यहाँ पे। तो वापस आएंगे और यहाँ पे देखेंगे ये रहा, तो इसमें डॉक्यूमेंटेशन है Table प्राइमरी, तो प्राइमरी Table आ जाएगा, Table secondary, secondary Table, secondary Table मतलब कलर्स वहाँ पे चेंज होने लगेंगे। So let's try it, try करते हैं इसको। गो टू द डॉक्यूमेंटेशन, यहाँ पे हमने ऐड किया Table, Table सक्सेस, तो ये कुछ इस तरह से Table बन गया। हमने लिखा Table वार्निंग, तो येलो कलर का Table आया। हमने लिखा Table लाइट, तो लाइट Table आया। Table डार्क, डार्क Table आया। Table इन्फो, तो हल्का जो ब्लूएश कलर है इन्फो वो आया यहाँ पे। Table डेंजर, रेड Table आएगा लाइक दिस। तो अलग अलग कलर्स के बारे में हमने बात की थी, शायद नहीं की है तो आगे देखेंगे। तो इस तरह से आप अलग अलग कलर्स के Table क्रिएट कर सकते हो। ओके नाउ और आगे चलते हैं। तो यहाँ पे टेबल्स में आप Table स्ट्रिप के बारे में मैंने बताया, स्ट्रिप्ड कॉलम, तो स्ट्रिप्ड कॉलम्स के बारे में, ओके Table स्ट्रिप्ड कॉलम्स इसको देख लेते हैं, इससे क्या फ़र्क पड़ता है। Let's apply it like this, Table stripped column like this. तो यहाँ पे जो Table है वो स्ट्रिप्ड है। अभी क्या था, Table की रोज स्ट्रिप थी, अगर मैं इसको यहाँ से रिमूव करूँ तो ये कुछ इस तरह से। तो अगर इसमें और भी कॉलम्स होते तो अल्टरनेट यहाँ पे कलर दिखते, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे एक कलर आ गया ऐसे स्ट्रिप्ड कॉलम्स, एक कॉलम छोड़ दूसरा कॉलम में कलर, दूसरा तीसरा कॉलम छोड़ के चौथे कॉलम में कलर, तो उसको हम कहेंगे Table stripped columns and Table stripped किया तो रो, रो वाइज यहाँ पे कलर अल्टरनेट होंगे। ओके, सो इस तरह से और भी क्लासेस हैं, इसको आप अपने एंड पे ट्राई करके देखिए, बहुत सारी क्लासेस हैं। Okay, so that's all from my side. अपने एंड पे एक बार जरूर ट्राई करें, डॉक्यूमेंटेशन देखें Bootstrap का, और हर एक क्लास को अपने एंड पे अप्लाई करके देखें। एक्टिव Table क्या होता है, Table में बॉर्डर ऐड कैसे करते हैं, Table विदाउट बॉर्डर कैसा दिखता है like this, Table border less, small Table, Table small, Table S M add करते हो तो स्मॉल Table क्रिएट हो जाता है like this. Okay, vertical alignment कैसे कर सकते हो वो देख सकते हो, नेस्टेड Table कैसे क्रिएट करना है वो यहाँ पे आप देख सकते हो, Table है, Table फूटर, Table और रिस्पॉन्सिव Table कैसे क्रिएट कर सकते हैं वो यहाँ पे आप एक देख सकते हो। ठीक है, तो अपने एंड पे जरूर से ट्राई करें। Uh, that's all from my side. Thanks for watching and see you in the next video.